Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia C12 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की storage space running out की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए आप वीडियो का मैं स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आ, सबसे पहले तो मैं आपको ये समझा देता हूँ हमारे फ़ोन में storage space running out की प्रॉब्लम कैसे आती है। देखिए दोस्तों, हमारे मोबाइल फ़ोन का जो इंटरनल स्टोरेज होता है ना, वो ल, वो लगभग फुल हो जाता है या फिर बिल्कुल ही फुल हो जाता है, तब जाके हमारे फ़ोन में storage space running out की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं ना, इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, अगर आप किसी भी ऐप को उंगली से दबा के रखेंगे, एक छोटा सा पेज ओपन होता है। इस पेज में आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलता है या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे आपको टैप करना है। आपका ना ये वाला पेज ओपन होगा ऐप इन्फो का, इसमें आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। आपका एक पेज आएगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको ओके पे टैप करना है। तो आपका ये नीचे यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा ये दोनों जीरो हो जाता है, ठीक है ना। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, ठीक है। अब देखिए, इसके बाद आपको अगला प्रोसेस ये करना है। आपके देखिए मोबाइल फोन में ना काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जिनके अंदर आपको ना बैकअप की सेटिंग मिल जाएगी, ठीक है। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलती है उन सभी ऐप्स के अंदर से आपको बैकअप सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। तो देखिए, मैं समझा आपको समझाने के लिए एग्जाम्पल के लिए मैं अपने फ़ोन की गैलरी को ओपन करता हूँ। फ़ोन की गैलरी में देखिए राइट साइड के टॉप पर एक प्रोफाइल पिक्चर होती है, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। आपका ये वाला पेज आएगा, इस पेज में आपको ये बैकअप की सेटिंग मिलती है। तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने बैकअप सेटिंग को पहले से बंद कर रखा है इस ऐप की। तो आपको अगर आपकी बैकअप सेटिंग चालू रहती है ना, तो आपको नीचे यहाँ पे ना ऑफ का बटन होगा, ऑफ पे टैप करके इस बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है। इसी तरीके से आपको जो है और भी जिस जिस ऐप में बैकअप सेटिंग मिलती है उन सभी में से आपको बैकअप सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। अब ये तो देखिए दोस्तों आपकी हो गई ऐप्स की बैकअप सेटिंग की बात। अब आपको है ना अपने मोबाइल फोन की बैकअप सेटिंग को बंद करना है। कैसे? देखिए, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको जो है ना सबसे नीचे आपको सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको बैकअप सेटिंग मिलती है, इसे टैप करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पे ऑफ का बटन होगा, ऑफ पे टैप ऑफ पे टैप करके ना यहाँ पे ऑफ लिखा होगा, तो ऑफ पे टैप करके आपको जो है उसे बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है। देखिए दोस्तों, मैं बैकअप सेटिंग इसलिए बंद करवा रहा हूँ क्योंकि अगर बैकअप सेटिंग हमारी चालू रहती है ना, तो इससे हमारे फ़ोन के फ़ोन में जो है बार बार storage space running out की प्रॉब्लम आती है। तो इसलिए आपको है ना बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है, जिससे आपकी storage space running out की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है, देखिए आपको जो है ना अपने फ़ोन की गैलरी को ओपन करना है। फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी फालतू की फोटो वीडियोस आपने रख रखी है ना, वो सारी की सारी फालतू की फोटो वीडियो आपको अपने फ़ोन की गैलरी से परमानेंट आपको डिलीट कर देनी है, जिससे आपके फ़ोन की storage space running out की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला काम करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन में ना काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जो कि फालतू के होंगे, यानी कि जिन ऐप्स को आप अपने फ़ोन में इस्तेमाल नहीं करते हैं उन सभी फालतू के ऐप्स को अपने फ़ोन से हटा देना है, यानी कि अनइंस्टॉल कर देना है। देखिए ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, आप कभी भी अपने फ़ोन में किसी भी ऐप को इंस्टॉल करते हैं ना, तो आपके फ़ोन का स्टोरेज कवर करता है। तो इसलिए आप अगर अपने फ़ोन में से फालतू के सारे ऐप्स को हटा देंगे तो इससे आपके फ़ोन की storage space running out की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।
अब आपको सबसे आखिरी प्रोसेस करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे erase all data factory reset पर टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की storage space running out की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा, डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस बताए सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे <coughs> तो इससे आपके फ़ोन की storage space running out की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।